टोपिक पता नहीं चाल पाया सी, कल वाला टोपिक कुछ कुछ स्टुडेंट्स दी वीडियो नहीं चाल पाई सी, टेक्निकल इशू करके, ता कल वाला मैं 27 मिन्ट विच रपीट करन जा रहे हैं, जल्दी जल्दी आदे फ्रेंड्स नू काल कार देओ, लाइव शेर कार तो बिजनस टड़ी दे यूंट नंबर वान दे विच है, साथे कोल नेचर एड़ सिगनिफकेंस ओफ मैनेजमेंट दे नालनल फंक्शन ओफ मैनेजमेंट, बेटा जी हैं दे विच हो एक एक नंबर वाले दो कोसन आने हैं, और दो नंबर वाला एक कोसन आना है, और चार वाला आ भी सकदा है ते नहीं भी आ सकदा, ते चार नंबर वाला कोसन नेक्स्ट यूंट पे यूंट नंबर वान ते यूंट नंबर दो दे विचों, दोनों यूंट विचों कोई भी पाया जा सकदा है, किसे यूंट विचों भी चार नंबर वाला पाया जा सकदा है, इ discuss in brief four characteristics, features, points of nature of management. ए चार नंबर दा बड़ा ही इंपोर्टन कोर्शन है, फीचर ओफ मैनेजमेंट, and next one is साड़े कुल है, what do you understand by P, O, S, D, C, O, R, B, two marks दा बड़ा ही इंपोर्टन कोर्शन है, next is what is meant by management in action, again दो नंबर दा एंपोर्टन कोर्शन है, जी, unit number 2 दे विच प्यारे विद्यार्थियो, principle of management, इंदे विचों भी चार नंबर दा कोर्शन आ सकता है, second unit विचों, और first unit विचों मैं क्या सी option है, दोना विचों, चार नंबर दा कोर्शन, किसे chapter विचों भी, किसे unit विचों भी आ सकता है, जी, और principle of management दे विच तेन नंबर दे, एक एक नंबर वाले तेन कोर्शन आने हैं, तेन नंबर दे, इंदे विच दो नंबर वाला इंपोर्टेंट है, एक स्प्लें ब्रीफली स्कालर चेंज, जा गैंग प्लांक, इंपोर्टेंट है, वट इस दी प्रिंसिपाल ऑफ आडर, प्रिंसिपाल ऑफ जाशन, कि यह याद रखना, चाए क्राइक्टर्स्टिक्स पूंचले, चाए प्रिंसिपल पूंचले, कोई भी कोशन पूछ ले इंपोर्टेंस पूछ ले हमेशा हो दे लिख्या हो दै एनी फोर तो तुसी चार नहीं कटो कड़ पांच तो छे अलेबोरेट कार दिया करो और बाकी प्रिंसिपल दे नाम लेख दे ओ चोधा दे चोधा ता बैट रहे तो अनू नहीं भी आदे कोण गेत उनना विच्छो चार विच्छो चार मेल जान देने और बिजनेस टड़ी विच्छो भी पूरे माक्स आ जान देने सो विच्छो सो अटेम्टेशन वदी आउनी चाहिए इन्दे ते तुसी टाइमिंग दा त्यार रखना है जिन्दी टाइम दी मैनेजमेंट टाइम दा जरूर त्यार रखना है नेक्स्ट आ गया डिफ्रेंस बीट्विन यून्टी ओफ कमांड एड यून्टी ओफ डिरेक्शन ए दो नंबर दा वी इंपोटेंट है और चार नंबर दा वी इंपोटेंट है इस नो त्यार नाल करना है जी सेंटिफिक मैनेजमेंट दे विच अगे की करना है ऐसी मीनिंग टाइम स्टडी मोशन स्टडी डिसकस हार्मोनी नाट डिसकॉर्ड शान्ती असैम्ती नहीं ता एस अडे कोल असी त्यार रखना है इंदे विच एक नंबर वाला जा दो नंबर वाला भी आ सकता है एक नंबर वाला जा दो नंबर वा सकतीए डिस्कॉस होर्मनी नोड इस्कोड शान्ती एसेंप्टी नहीं एक नंबर मुझा सकता है दो नंबर मुझा सकता है तो तुसी बेटा जी सुनू तयानाल देखना है जी इस तुबहाद साथे को लेक्स्ट आगया यूनित नंबर 3 प्यारे विद्यार्थियो यूनित नंबर 3 वेच है साथे को बीजनस इन्वाइरमेंट बीजनस इन्वाइरमेंट दे वेच इमरे कल वला रीकेब कर रहां थोड़ा जया जड़े बच्चे नहीं पाड़ पा प्यारे भी त्यारती हो, इंदे विचे व एक नंबर वाले दो कोसन आणे हैं, और दो नंबर वाला एक कोसन आणे है, त्यार रखना business environment चो चार नंबर वाला कोसन आणा ही नहीं, फिर सानुकी लोड़े असी चार नंबर वाला कोसन ही तो त्यार करिए, इन्दे विच एल पीजी दा त्याहर रखना है एल पीजी लिब्रिलाइजेशन पी मीन्स प्राइजेशन एल मीन्स ग्लोबिलाइजेशन यानि के उदारी करन, निजी करन ते व्याश्वी करन इनना दे मीनिंग एक एक नंबर दे इंपोर्टेंट है और अड़्वास्ते में इन्मीनिंग दे तवज़ो देनी है दो दो नंबर दे इंपोर्टेंट है एक एक नंबर दे वी दो कोशन आने है और इन्दे विच छोटा जा टोपिक है डी मोनेटाइजेशन नोट बंदी नोट बंदी वेच असी प्यारे विद्यार्थियों की करना है मीनिंग इन्द या फीचर्ज दो नंबर दा सकता है एनी टू फीचर्ज नोट बंदी एठ नंबर दो यार सोला नू लगग होई ठीक है जी इन्दे वेच पांच सो ते हजार वाले नोटा ते पबंदी ला दिती गई पांच सो ते दो यार वाले नवे नोट जारी कीते गए और इन्दे तो इलावा दो चार लैना होर लिख दा गए ते डी मोनेटाइजेशन दा मसला हल हो जाएगा जी हुन इन्द नंबर चार आगया प्यारे जी अर्थियो नमा टोपिक कल वाला मैं रीकैप कीता आज तो शिरू कर दे हैं इन्द नंबर फोर दे वेच आगया साटिकल प्लानिंग ने योजन हुन प्लानिंग दे वेच डीर स्टूडेंट्स फिर चार नंबर वाला कोर्सन नहीं आना कई बच्चे आया में करें बेठे टेंशन नहीं बेठे ने कि पता नहीं की होएगा बिजनस टडी दा पेपर वदिया हो जान दा है उस बच्चे दा जेड़ा पूरी ना तरह ना त्यारी कर लेंदा है जिनने कोर्सन मैं तुन कहरे हैं जित उसी इनना वाल तवज्जो दे देओगे चंगी तरह ना कर लोगे तो अड़ा बेड़ा जुरूर पार हो जाएगा हुन प्लानिंग देविच सनु चार नंबर दा कोर्सन त्यार करन दी की लोड़े जदो ने देचो आना ही नहीं ता अस यादा टाइम क्यों वेस्ट करिए हुन ने देविच की करांगे दो कोर्सन आने ने एक नंबर वाले और एक कोर्सन आना है दो नंबर वाला सब तो पहला की करांगे डफाइन प्लानिंग दो नंबर दा मैनेजमेंट बाइ उबजेक्टिव एम्बियो मैनेजमेंट बाइ उबजेक्टिव वट इस बजट एड़ अड़ रूल्स ए चार कोर्सन में निकाले हां दो-दो नंबर वाले इम्पोर्टन कोर्सन आन इननों तुसी जरूर याःद करना है नेक्स्ट ए साथ एकोछ यूनेट नंबर फाइब ऑर्गनाइजिंग सगठी करन होन ओर्गिनाइजिंग चैप्टर दे विचों ते स्टाफिंग वाले चैप्टर दे विचों दोना दे विचों चार नंबर वाला कोसन आ सकता है हस यह थे चार नंबर वाला भी डिसकस करांगे लेकिन उस तो पहला इंदी बीच एक नमबर वाले तेन कोस्टन आने हन और दो नमबर वाला एक कोस्टन आना है जी जड़े मैं तो डिली इंपोस्टन निकाले हन Define Organizing दो नमबर दा IMPORTENT है Formal Organizing दो नमबर दा IMPORTENT है Informal Organizing दो नमबर दा IMPORTENT है divisional structure दो नमबर दा important है delegation of 30 दो नमबर दा important है next importance of organizing चार नमबर दा important है feature of organizing चार नमबर दा important है होन जी जासी ये चार नमबर वाले करने ने तब any four आने ने तुसी मान लो साड़े को लो importance हगियाने 10 तुसी कोशिच करो 10 दिया 10 याद कर लो लेकिन elaborate व्याखिया किना दी करनी है सिरफ 4 दी पर तुसी risk नहीं लेना चार तो ज्यादा कर लो 4, 5 ज्या 6 मान लो 4 आ जी को गलत भी हो जे तो पंजमा तोड़ा चेक हो सक़ता है पंजमा गलत हो जे तो 6 ज्यादा दी व्याखिया करन दी लोडनी जादानों elaborate करन दी लोड नी जादा दी explanation देन दी लोड नी एनी 4 करने हों दियान लेकिन जी तो उनू चार तो जादा ने कल ले heading दे नाम लिख देने हों दियान जी एसी साड़े कॉल organizing लेकिन एन दे विचो चार नमर दा कुस्टन आ भी सकता है ते नहीं भी आ सकता क्योंकि option है next staffing को दे वेच ता next प्यारे भी दियारते हो साड़े कोल topic आ गया unit number six staffing होने दे विचो साड़े कोल एक नमर वाले दो कोस्टन आने हों और दो माक्स वाले दो कोस्टन आने हों इन दे विचो दो ना दे चार-चार number वाले करांगे रिस्क नहीं लवाँगे दो number वाला important kid है defined staffing what is meant by training दो number दा होन training वेच कोई definition आये ता तुसी उन्हों जरूर याद करना जित्ते भी कोस्टन जरूर डेफिनेशन आजे है उन्हों with writer name जरूर याद करया करो on the job training अमेशे important रेंदा है off the job training मेशे important रेंदा है दो number दा features of staffing चार number दा important है feature of staffing फिर थे किनिया करने हो दियाने again any four ता इसनों क्यान नल करना है internal source of recruitment अंदरूरनी सरोत परती दे जरूर याद कर लेने ने external source of recruitment बारी सरोत परती दे ये भी important है इंदे विचो दो number दा भी आ सकता है इंदे विचो चार number दा भी आ सकता है तो बेटा जी unit number six तकन मैं तो नो important question तो डिसकस किती है कल तो अड़ा संड़े है तुसी कल शाम सात वजे तकन इन questions नो त्यार कर लो सात वजे कल फिर अपा लाइब होँआंगे और तो अड़ेना लोड डिसकस्शन करांगे मैं अमीद करदा कि तुसी सारे ने आज वाले lecture नो लाइक कारता है फटा फटा लाइक कार देओ जिनने ले चैनल अज़े तक सबस्क्राइब नी किता ओ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देओ तांगे तो अपडेट इनफर्मिशन मिल दी रहे आज दा अपना टोपिक है नई सी कल अपा नेक्स यून्ट लेके नेक्स इंपोर्टेंट लेके दबारा मिलागे ओदो तकन जैम तुसी कार बैठके क्यारी कर दे रहना है जी